आपको लग रहा है कि आपके घर में पित्र दोश है, आपको ऐसा महसूस होता है तो किसी भी नौरात्री के पहले जो मवस्या पड़ती है चावल की कटोरी में एक कपूर का तुकडा रख दीजे माद, छोटा साथ और कपूर का तुकडा रख कर उस कपूर को दरवाजे के बाहर कटोरी में ही चावल रखी वी कटोरी में ही उसको पित्रों का इसमन करकर जला दीजे और जलाने के बाद उस चावल को कहीं भी किसी भी ब्रक्च की चाओं में पक्चियों के लिए डाल दीजे शुमाहपुरान की कथा कहती है अगर मान लो पित्र आपको कष्ट दे रहे हैं पित्र आपको तकलिप दे रहे हैं कोई काम नहीं होने दे रहे हैं या कहीं आपको इसा लगता है कि पित्रों का दोश है तो वो पित्र दोश देवी अब ये जो आप करेंगे ये कप कर रहे हैं अमावस्या के दिन आप उसको रख रहे हैं, अमावस्या के दिन उसको रख कर रात भर आपने रखा कपूर के साथ में, सुभा एकम पढ़ गई, नौरात्र लग गई, उसी दिन उसको जला कर आपने पटग दिया, अर्थात उससे देवी और पित्र इन तोनों का अशिर्वा जो प्राप्त होता है, तो घर में से पित्रदोश समाप्त होकर लच्छमी की वर्था प्रारम्ब हो जाता है।